अमेरिकी राष्ट्रपती जो वाइडन गुरुवार को कोलोराडो में एरफोस एकेडमी के कारिक्रम में गिर पड़े वे यहां ग्रेजुएशन सेरिमेनी में भाग लेने आये थे भाशन देनी के बाद उन्होंने एक केडिट से हाथ में लाया और जैसे ही वे अपनी सीट की तरफ जाने लगे तभी वे स्टेश पर गिर पड़े एरफोस अधिकारियों ने उन्हें उठाया उठने में उन्हें कुछ परिशानी आई हाला कि खड़े होने के बाद उन्हें मदद की जरूरत नहीं पड़ी वाइट हाउस के कम्यूनिकेशन डारेक्टर बैन लाबोल्ट ने ट्विट कर बताया कि राश्टपती ठीक है उन्हें चोट नहीं आईए इस कारी करम की वीडियो में दिख रहा है कि बाइडन जैसे ही खड़े होते हैं वें उंगली से स्टेज की तरफ इशारा करते हैं बताया जा रहा है कि यह काले रंग का बेक था जिसमें रेग भरी थी बाइडन का पेर इसी में फसा था बाइडन अमेरिका के राष्टपती पत सम्भालने वाले सबसे बुजूर्ग नेता है 80 साल के डेमोक्रेट नेता ने 20 जनवरी 2021 को राष्टपती पत की शपत ली थी उन्होंने रिपब्लिक के उमिद्वार डोनाल्ड टरम को हरा कर अमेरिका की सत्ता हासिल की थी वे 2024 में दुबारा चुनाव लड़ने वाले हैं इसी के साथ बने रही है राष्टपती वी के साथ दने वाग